समस्कार बच्चों आप समों का स्वागत है आपका प्यारा चैनल ये टुजाइड इस्टी पॉइंट पूर मैं परदीप सर आज हम क्लास लेके आए हैं कि विद्धुधारा का रसाइनिक प्रभार टोपिक से को हम कोस्टे अंसर को देखेंगे आपके परिशा में किस तरह से कोस्टन को पूछा जाएगा तो आए कुछ देखते हैं क्या है कि चालक किसे कहते हैं ये भी आपसे कोस्टन पूछा जा सकता है कुछ चालक किसे कहते हैं ये भी कोस्टन पूछा जा सकता है और ये देख रहे हैं विजली मिस्त्री जो काम कर रहे हैं तो इस पर भी कोस्ट बना सकता है कि विजली मिस्त्री हाथ में रबड का दस्तना पाहन कर काम करते हैं क्यों इस पर यह कोस्टन बन सकता है और आईए देखते हैं कोस्टन आप कोस्टन यहां देखने को हमें यह भी बिल सकता है कि हिन चालक किसे कहते हैं या चालक पदार्थ के कितने परकार हैं य लिखेंगे हिन्चालक, सूचालक और कुचालक लिखेंगे और जदी आप से पूछा जाके हिन्चालक किसे काते हैं, सूचालक किसे काते हैं या कुचालक किसे काते हैं तो इसके बारे में आईए क्लास में देखते हैं कि कोसेंसर किस तरह से बनाएंगे वीडियो को अंतक देखिएगा बच्चों आपसे मेरा रिकमिस्ट है कि अगर आप हमारे इस चनल पर अभी नए है तो सब्सक्राइब कर लिजे और बेल एकन की नोटिबिकसन को ओन कर लिजे क्योंकि मैं आपकी ये नए नए टोपिक लेकर परिक्षा से सम्बंदित क्लास से सम्बंदित हम कोसेंसर आपके साथ सेयर करते हैं आप यहां question को देख रहे हैं क्या है कि आपके घर में switch की मरमत करते समय विद्ध मिस्तरी रबड के दास्ताने क्यों पांता है व्याख्याकर जदी ऐसा question पूछा जाए तो answer लिखेंगे यहां से यहां तक कितना लिखेगा तो आपका नमर जो अभी है वो मिल जाएगा और पुरा लिख दीजे यही कारण है कि विद्ध स्वीच की मरमत के समय विद्ध मिस्तरी रबड के दास्ताने का परियोग करता है यह आपका answer हो गिए बहुत ही सरढ़ धंक्स आपको बता रह है यह लिखेंगे आप यहां देख का हिंदी नाम लिखें जदी यह question आप से पूछा जाए तो टेस्टर किसी कहते है कॉन सा है अगर नहीं देखें तो यह दिखें आपके पास यह tester है यह देख रहे है तो कहता है इसको हिंदी में क्या कहते है आप जानते दिए इसको को सकता है तो कि आधे यह अनुपात होता है तो लिखेंगे पानी में दो नुपात हाइडरोजन तथा एक अनुपाद आक्सीजन होता है यह आपका है जो कि पानी का अन्फूत्र क्या है है एच टू ओ क्वेश्चन क्या है कि विद्धूत लेपन किसे करते हैं यह जो अभी देखें आप अन्सर क्या होगा कि विद्धू धारा के सहता से किसी तार की सता पर एक्षित धातू को निक्षेपित करने की प्रकिरिया को विद्धूत लेपन करते हैं यह अपर इभसा को लिख सकते हैं जदि आपसे पूछा जाए अगर यह से जो दिकोस्टन यह पूछा जाए कि विद् सकती बढ़ाने है तो और उसके आपका अंसर हो गया जदी ऐसा कोशन पुछा जाता है तो इस तरह को लिखेंगे बच्चो जदी कोशन यहां ऐसा पुछा जाए कि विदूत लेपन दर्शाने वाले सरल परिपत का नमांकित आरेक बनाइए तो इस तरह से आप बनाएंगे ज यह देखिए कि किसी वस्तुप्र एक्षी धातू की परत्मी छेपित करने की परक्रिया को क्या कहते हैं तो विदूत लेपन कहते हैं कोशन है पानी को हैड्रोजन तथा आउक्सिजन में विघटित करने के लिए क्या करना चाहिए तो विदूत अब घटन करना चाहिए ने कि प्लास्टिक या लग्डिक बस्तों के जा सकता है आंसर लिखेंगे कि भींगे हाथों से विदूत उपकरनों को छुना क्यों खतरनाक होता है औरनें कि जल विदूत का चालग होता है इस तरह से बच्चो कोस्चन को देख देकर आप थोड़ा सा अभ्याज कर लिजी परिछा के द्रिष्टी कौन से काफी है महत्वपूर्ण है ये भी है कि आसुत जल विदूत जाल चालन नहीं करता है परन्तु नल का पानी विदूत का चालन करता है क्यों तो ऐसे कोस्चन को भी कोस्चन पूछा जा सकता है क्या कि विदूत चालन किसे काते हैं जो भी बताए उधारन ने तो जीन पदार्थों से विदूत धरा आसाने से परवाहित होती है उन्हें विदूत चालन काते हैं उधारन ग्रेफाइट तामबा लोहा एल्मॉनियम नेस कोस्चन देख रह है कि हीनचालक किसे काते हैं तो आंसर लिखेंगे ऐसे पदार्थ जिनसे होकर विदूत का चालन तीर होता है तो सुचालक काते हैं उधारं तांबा अब question पूछ सकता है कुचालक किसे करते हैं उधारन दें तो ऐसे पदार जिन से होकर विद्दूत का चालन नहीं होता है उसे कुचालक करते हैं उधारन के तुरुपर सुख ही लकरी यह आपका example है question अब देख रहें बच्चो आपके पास क्या है फिलσक है कि दो द्रवों का नाम बताएए जो विद्दूत का चालन नहीं करते हैं तो answer लिखेंगे आसुत जल वनस्वती तेल next question है कि आसुत जल विद्दूत का चालन क्यों नहीं करता है answer लिखेंगे आसुत जल में खनीज लवण नहीं होता है इसलिए विद्दूत का चालन नहीं करता है Next question को देख रहे हैं आसुत जल में नमक घोलने से वह विद्दूत का चालन बन जाता है क्यों? तो answer क्या लिखेंगे? नमक का घोल एक अच्छा चालन है आसुत जल में नमा खोलने से हुआ विद्दूत का चालक बन जाता है तो ये आपका answer देखे बच्चों इस तरह से answer question क्या जाता है बच्चों देखने ये आपका second terminal question है कब का है 1992 का question है इस बात को याद रहे कि 1992 में कौन सा question पूछा गया है आपको दिखा रहे हैं कि देखिए ऐसे question को पूछा जाता है ये आपके exam से भी question को पूछा गया था आईए उसके बात देख रहे हैं यहाँ पर क्या दिया है question दिखिए यहाँ पर क्या लिखा है कि बिजली मिश्टरी रबर के दस्ताने पान कर काम करते है इसलिए आपको बताए कि यह important question है तो आपके साथ share की तो इस तरह से question को पढ़ना चाहिए और ज़दी question आपसे पूछे कि यह टीपणी लिखे आमल, उदासनी करन, अब घटन ज़दी ऐसा question पूछा जाए तो इसके बारे में परिभासित भी लिखेंगे अईसा question पूछने की संभावना कम है लेकिन आपको बताए जदी ऐसा question पूछे तो आप इसका परिभासा लिखेंगे और आपको यह कहना है यह देखिए, यह रासाइरिक समीकरन को संतुरित करने के लिए कहा रहा है यह question भी important है लेकिन यह syllabus में देखना है कि यह question है की नहीं लेकिन अगर आपको इसकी जानकारी है संतुरित आप करने के लिए जान रहे तो comment अवसी करेंगे अगर आपको चाहिए कि इसका answer दिजे तो वीडियो को पागर आप comment अवसी करेंगे उमीद है आप हमारी बात अच्छी तरह समझ गए होंगे कि क्या कहा रहे है बच्चों देख रहे हैं आपके पास अत्ती लगुत्र question का एक part भी लेके आये हुए है कि जन्तुओं में जनन पाट से ये लेके आये है जन्तुओं में जनन तो यहां question आये भी पूछ सकता है कि मनुसी में सुक्रानू एवंग अंडानू के सन्योजन का चित्र दरसाते हुए वर्णन करें तो इस तरह से आप चित्र को बनाना होगा और उसके बाद क्या करना है आपको अच्छी तर देखिए यह आपको लिखना है क्या लिखेंगे जनन प्रक्रम का पहला चरण निसेचन है जिसमें मादा के अंडानू और नर के सुक्रानू का सन्योजन होता है अंडानू और सुक्रानू के सन्योजन को निसेचन काते है अगर पूछा जाए कि निसेचन किसे काते है तो answer क्या लिखेंगे अंडानू और सुक्रानू के सनलयन को निसे चन काते हैं उमीद है आपको अच्छी तरह question को समझ में आ गया होगा कि निसे चन किसे काते हैं अब लिखेंगे निसे चन के फलस रूप युगनमाज का निर्मान होता है आईए देखते हैं, next question question अब देख रहे हैं क्या है कि सजीवों में जनन क्यों महत्पुर्ण है समझाईए तो लिखेंगे, सभी जीवों की उतर जीवता के लिए जनन आवस्यक है जनन किसी जाती की निरंतरता को बनाई रखने के लिए आवस्यक है इस परकर हम कह सकते हैं कि सजीवों में जनन का विशेश मात्व है क्योंकि यह एक जैसे जीवों में पीडी दर पीडी निरंतर बनाई रखना सुनिश्चीत करता है आईए देखते हैं, next question देखने question ये भी पूशे के और लेंगी जनन क्या है लिखेंगे वह जनन जिसमें अकिला जीव ही अपनी संत्ति पैदा करता है इस परक्रिया में नर्त था मारा युगमकों का निर्मान नहीं होता है ये इसका answer लिखेंगे question यहां ये भी हो सकता है कि दो जनतू हैं जिसमें पहले में बाहिर निस्चन होता है और दूसरे में आंतरिंग निस्चन होता है तो पहला अंडा देता है अब दूसरा सीधे ही सीशू को जन्म देता है अब उत्तर देजे ये आपके पास ये question इस तरह देखने को मिल सकता है और इसका answer क्या लिखेंगे आईए इसको अचीतर से देखते है तो इसका answer एक नमर का लिखेंगे अंडपरजलाक लिखेंगे दो नमर का लिखेंगे मेडक मचली लिखेंगे और तीन नमर का लिखेंगे जरायूज लिखेंगे उसके बाद देख रहे हैं आपके पास question क्या है देखें तो चलिए जनन क्या है question ये भी पूछ सकता है तो किसी जीवद्वार अपने जैसी संतान उत्पन करने की परक्रिया को जनन काते हैं ये लिखेंगे question नहीं से कि कौन सी परक्रिया परतियक जीव की उतर जीवता के लिए आवस्यक है तो आंसर लिखेंगे जनन परतियक जीव की उतर जीवता के लिए आवस्यक है नेस question को देख सकते हैं क्या है जनन क्यों महत्पूर्ण है तो जीवों में जनन का विशेश से महत्व है योगी क्योंकि यह एक ऐसे जीवों में पीडी दर पीडी निरंतरा बना रायक ने सुनिश्चित करता है यह आपका हो गया आप question आपके पास के जरायूज की नहीं काते है तो लिख सकते हैं इसको कि जो जन्तु अपने जैसे सीसू को जन्म देते हैं उन्हें जरायूज कहते हैं यह आपका अंसर हो गया question देख रहे हैं कि अंड प्रजक जीव किसे कहते हैं तो लिखेंगे वे जन्तु जो सीदे सीसू को जन्म ना देकर अंडे देते हैं उन्हें अंड प्रजक कहते हैं बच्चो देख रहें यहां पर कुछ question है तो इस question मैं से question उठा लीए कौन सा question है कि जिवास में इंधन क्या है और उसके पाद देख रहे हैं एक question यहां भी यह है दहन किसे कहते हैं और अच्छे इंधन की क्या विसेज़ता है तो आप देख रहे हैं यह अच्छे इंधन की क्या विसेश्ता है और दहन किसे काते हैं, इसके बरेमाई यह कॉश्चिन सरको थोड़ा देख लेते हैं。 तो यह रहा आपका आंसर को स्चिन, दहन कितने प्रकारक्ते होते हैं? प्रत्यक्त की परिभास आदें. तो यह देख रहे हैं आपके पास तीवर दहन, सुवता दहन और 20 फोटा, यह आपका है, इसे अच्छी तरह वीडियो को पाउस करें और इसे याद कर लें, और यह कोश्चन देख रहे हैं कि आदर से इंधन की कोई चार विसेस्ता हैं लिखे, तो लिखेंगे, सस्ता होना च चाहिए, और उच उसमी मान होना चाहिए, दहन के उपरांद कोई विसेली गेस नहीं निकिलने चाहिए, तो यह आदर से इंधन के चार महतपूर विसेस्ता हैं, उमीद है, आज का क्लास आपके लिए कापी यूज़फूर रहा होगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, तो सब्सक्राइब कर लिजिए, और दोस्तों को वीडियो को सेर कीजिए, ताकि वो भी बच्च अच्छी तरह से एक्जाम की तयारी कर सकें, अगर किसी तरह की कोई दिकत हो, तो आप कॉमेंट आवस्य करें, मैं आपका कॉमेंट का इंतिजार करूँगा, मिलते हैं नेक् तक्यू पर वाचिंग मैं वीडियो.